चलो नेक्स्ट कम टू द आ जाते हैं हम लोग osmosis. तो थोड़ा इसको भी समझना, देख osmosis शुरू में मैंने बोला था कि ऐसा नहीं समझना कि osmosis नहीं है, तो osmosis भी एक तरह का स्पेशल टाइप ऑफ diffusion है। ये क्या है? स्पेशल टाइप ऑफ diffusion, ठीक है ना। अब ये जो स्पेशल क्यों बोल रहे हैं, तो यहाँ पे मूवमेंट होता है किसका? सॉल्वेंट का। इस पॉइंट को ध्यान रखना, solvent that is water from the region of high concentration से रीजन ऑफ लो कॉन्सेंट्रेशन। किसका कॉन्सेंट्रेशन? वाटर का कॉन्सेंट्रेशन, समझे? किसका? वाटर का कॉन्सेंट्रेशन तुम्हारा इसमें, ठीक है। जैसे NCERT में एक डायग्राम दिया था, मैंने बनाया नहीं, उसको बना लेना था। जैसे ये है दो चैम्बर है, ठीक है, यहाँ पे कुछ आयंस है तुम्हारा और यहाँ पे भी आयंस ऐसे बना हुआ है, ठीक है। ये चैम्बर ए है, चैम्बर बी है। तो अब इसमें मूवमेंट है जो सॉल्वेंट का osmosis, और यहाँ बीच में ध्यान रखना क्या होना चाहिए, इन प्रेजेंस ऑफ किसके थ्रू। यहाँ पे जो osmosis होता है ये एकदम ध्यान से रखना है, हाँ ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन्स के थ्रू ही होगा। Osmosis के लिए मतलब एक मेम्ब्रेन्स चाहिए चाहिए। तो यहाँ पे एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन होता है जो एक सेल मेम्ब्रेन है ना, तो यहाँ पे प्रेजेंट है एक सेल मेम्ब्रेन्स। तो special type of diffusion in which movement of solvent from the region of high concentrations to the region of low concentrations through a semi permeable membranes. जो अभी डेफिनेशन बोला इसको लिख लेना तुम लोग, इसी तरह से काम आएगा इसमें, ठीक है। अब ये मूवमेंट कब तक चलेगा? जब तक वो इक्विलिब्रियम में ना पहुँच जाए, ठीक है। तो देख यहाँ पे अब बताओ तुम्हारा यहाँ पे वाटर का जो मूवमेंट किधर से किधर होगा, इस डायग्राम को देख के बताओ कि वाटर का मूवमेंट ए से बी के तरफ या बी से ए, इसमें जो मूवमेंट होगा वो इधर से इधर होगा, ठीक है। वाटर का बोल रहा था मैं, तो ये देखिए यहाँ पे osmosis क्या होता है, special type of movement of a solvent diffusion का हाई कॉन्सेंट्रेशन। तो वाटर किधर ज्यादा है, इधर ज्यादा है ना, आयंस कम है तो वाटर ज्यादा है, तो वाटर हाई कॉन्सेंट्रेशन रीजन से वाटर क्या पहुँच गया, लो कॉन्सेंट्रेशन रीजन। देख इस साइड बी में क्या है, आयंस ज्यादा है मतलब वाटर कम है, और ए में क्या है, आयंस कम है लेकिन वाटर क्या है, ज्यादा है। तो यहाँ पे ये जो मेम्ब्रेन है सेमी परमेबल मेम्ब्रेन्स, ये क्यों बोल रहा हूँ डेफिनेशन में कि सेमी परमेबल मेम्ब्रेन लगा के बोलना, क्योंकि यहाँ पे देखो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन किसको अलाउ करता है, सॉल्वेंट को और गैसेस को, सॉलिड को तो नहीं कर रहा है ना।
तो सॉल्यूट यहाँ पे भलो ज्यादा है तुम्हारा इस चेंबर के अंदर, लेकिन सॉल्यूट थोड़ी मूव करेगा, यहाँ पे सॉल्वेंट को मूव करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे net, net directions and rate of osmosis depend करता है किसमें, प्रेशर ग्रेडियंट पे डिपेंड करता है या फिर कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट पे डिपेंड करता है। प्रेशर तो एक यहाँ पे आने वाला ऑस्मोटिक प्रेशर्स आने वाला है और इसको हम लोग डेमोन्स्ट्रेट कर सकते हैं। थिसल फनल एक्सपेरिमेंट होता है, उसमें सुक्रोज वगैरह सॉल्यूशंस को लेके डेमोन्स्ट्रेट किया जा सकता है। जैसे मैं यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट करता हूँ, तो थिसल फनल्स एक्सपेरिमेंट यही है। तो थिसल फनल्स में देख ये एक फनल है, यहाँ पे हम लोगों ने एक मेम्ब्रेन लगा दिया यहाँ पे, ठीक है, और इस थिसल फनल्स के अंदर हम लोगों ने सुक्रोज solution रखा और इसके अंदर क्या है, ये हंड्रेड परसेंट वाटर है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है तेरा, इसके अंदर है, मान लेते हैं हम लोग जैसे फाइव परसेंट सुक्रोज ले लिया हम लोगों ने, तो मतलब यहाँ पे नाइन्टी फाइव परसेंट वाटर है और इसके अंदर फाइव परसेंट सुक्रोज solution ले लिया है, ठीक है। तो अब इसमें वाटर का मूवमेंट किधर से किधर होगा, देखिए दिखा रहा है ना, वाटर का मूवमेंट किधर से किधर होगा। देख जो बाहर है उसके अंदर प्योर वाटर हंड्रेड परसेंट है और अंदर क्या है नाइन्टी फाइव परसेंट, क्योंकि फाइव परसेंट सुक्रोज लिया था, तो वाटर मूव करेगा इसमें ना। तो इसमें क्या होता है, इस वाले पहले वाले में देखते हैं, पहले वाले में देख बिफोर जब हम लोगों ने स्टार्ट किया था तो लेवल यहाँ तक था, फिर जैसे इसको हम लोगों ने देखा कि osmosis होता है तो लेवल पहुँच गया यहाँ तक, राइज कर गया है। तो ये इनिशियल लेवल था और ये फाइनल है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो सॉल्यूट है उस सॉल्यूट्स के वजह से क्या होता है कि यहाँ पे आयंस जो है वो डिफ्यूज करना स्टार्ट कर दिया। आयंस क्या कर रहा है, डिफ्यूज कर रहा है, आयंस नहीं सॉरी वाटर डिफ्यूज कर रहा है और ये अंदर घुस रहा है और घुसते घुसते पानी का लेवल क्या करेगा, राइज करेगा, तो पानी राइज करके यहाँ तक पहुँच गया है तुम्हारा। अब इस जितना राइज किया है हम क्या करते हैं, ऊपर से प्रेशर लगाते हैं ताकि हम चाहते हैं कि ये जो वाटर फ्लो कर रहा है ये डिफ्यूज ना करे, इसको हम डिफ्यूज नहीं होने देना चाहते हैं, वाटर को अंदर नहीं घुसने देना चाहते हैं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, अगर इसको रोकना चाहते हैं तो हम इसके ऊपर क्या करेंगे, एक प्रेशर अप्लाई करेंगे, एक प्रेशर लगाएँगे ऊपर से, और प्रेशर इतना लगाएँगे ताकि यहाँ पे osmosis ना हो सके, ठीक है। क्या करेंगे, यहाँ पे प्रेशर लगाएँगे, क्या करेगा ये प्रेशर osmosis को क्या करेगा, प्रिवेंट कर देगा। ये प्रेशर क्या करेगा, प्रिवेंट osmosis. तो इस प्रेशर्स को हम लोग क्या बोलते हैं, that pressure is known as osmotic pressures. क्या बोलेंगे, ऑस्मोटिक प्रेशर्स। क्या करेंगे, ऑस्मोटिक प्रेशर्स कहते हैं हम लोग इसको, ठीक है। आई बात समझ में? तो प्रेशर्स अगर देख जितना ज़्यादा हम क्या करेंगे यहाँ पे सॉल्यूट बढ़ाते हैं, जैसे अभी पाँच परसेंट है, पाँच परसेंट से हम क्या करेंगे दस परसेंट सुक्रोज बढ़ा देते हैं। तो पहले ninety five, ninety five percent water था, अब नब्बे परसेंट है। तो यहाँ पे ऑस्मोटिक प्रेशर क्या हो जाएगा, बढ़ेगा और ज़्यादा बढ़ जाएगा, मतलब तुम्हें और ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ेगा osmosis को रोकना है तो। तो जैसे जैसे सोल्यूट कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाएंगे osmosis भी बढ़ेगा, ऑस्मोटिक प्रेशर भी क्या होगा, बढ़ता चला जाता है तुम्हारा। तो यहाँ पे कम होता है, यहाँ पे ज़्यादा हो जाता है। तो यही है तेरा osmosis के बारे में। अब इसका एक ऑस्मोटिक प्रेशर्स, इसको सिंबल देते हैं पाई देते हैं, इस तरह से पाई से रिप्रेजेंट किया जाता है, पाई है। तो ऑस्मोटिक प्रेशर जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कॉन्सेंट्रेशंस का, मतलब कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा तो ऑस्मोटिक प्रेशर्स भी बढ़ता है। टेम्परेचर के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, आयोनाइजेशन कांस्टेंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और hydration of the solute, hydration of solute मतलब सोल्यूट जो है वो कितना आए मतलब हाइड्रेटेड हो सकता है उसके भी प्रोपोर्शनल होता है। तो इसके बेसिस पे एक फार्मूला ड्रॉ करते हैं, पाई मतलब osmotic pressure equal to I M R T, I M R T. और यहाँ पे देख आई हो गया आयोनाइजेशन कांस्टेंट, आयोनाइजेशन कांस्टेंट का मतलब होता है जैसे एन ए सी एल है तो ये टूटेगा तो क्या बनाएगा, एन ए प्लस और सी एल माइनस दो बनाता है। इसका जो आयोनाइजेशन कांस्टेंट है वो कितना हो गया वन, मतलब क्योंकि यहाँ पे सॉरी दो हो गया, मतलब दो आयंस का फॉर्मेशन कर रहा है तुम्हारा, तो जितना आयन बनेगा। और एम हो गया तेरा मोलर कॉन्सेंट्रेशन, मतलब यहाँ पे जो भी सॉल्यूट ले रहा है उसका कोई ना कोई कंसंट्रेशन होगा ना, तो मोलर कॉन्सेंट्रेशन। आर ये गैस कांस्टेंट होता है तो zero point zero eight two इसका वैल्यू होता है, और टी होता है टेम्परेचर इन केल्विन, ध्यान रखना किसमें, केल्विन। केल्विन निकालना है तो क्या करना है, 273 डिग्री सी जोड़ दो, इसमें के जोड़ दो, कोई भी आता है तुम्हारा, तो वन डिग्री, डिग्री सी जो होता है जीरो, ये 23 केल्विन होता है, तो एक में इसमें जोड़ देना है तो सीधे सीधे निकल जाएगा हम लोग को, ठीक है। तो केल्विन में निकाल के निकालना है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल्स के लिए ले लेते हैं, देख find out the osmotic pressure of one mole NaCl and one mole glucose, ठीक है। तो देख ग्लूकोज का निकालते हैं तो इसमें आयनाइजेशन कांस्टेंट क्या है, इसमें ग्लूकोज तो टूटने नहीं जा रहा है तो आयनाइजेशन कांस्टेंट वन, बट अगर हम NaCl लेते हैं तो इसमें आयनाइजेशन कांस्टेंट कितना हो जाएगा टू, क्योंकि जब NaCl टूटता है तो दो मॉलिक्यूल्स बनाता है आयंस, तो टू हो गया, यहाँ पे एक ही रहता है तो वन। तो ये दोनों में डिफरेंस है, बाकी सब सेम है। ट्वेंटी डिग्री सी पे निकालना है तो यहाँ पे वन मोल आर हो गया जीरो पॉइंट टू और ये हो गया इतना नाइन्टी थ्री, तो ट्वेंटी डिग्री में इसमें टू सेवेंटी थ्री जोड़ दो तो टू नाइन्टी थ्री आ जाता है। पाई निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, इसका वैल्यू रखे तो twenty four point zero three atmosphere. तो पाई जो होता है प्रेशर है ना, तो प्रेशर को हम लोग मेजर करते हैं किसमें, एटमॉस्फेयर यूनिट में रिप्रेजेंट करते हैं। उसी तरह से वन मोल NaCl, तो वन मोल NaCl जो है वन मोल NaCl, ठीक है, अगर लेते हैं तो उसमें भी कितना हो जाएगा, खाली देख सब कुछ वैल्यू तो सेम ही है, अंतर क्या है, बस खाली यहाँ पे वन के जगह पे टू हो गया, तो इसका डबल हो जाएगा। तो यहाँ पे 24.03 आया था, अब कितना हो जाएगा, 48.08 हो जाएगा। दैट मीन्स अगर तुमसे पूछे कि भाई एक मोल NaCl और एक मोल ग्लूकोज अगर लेते हैं एट 20 डिग्री सी, तो दोनों का ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होगा, सेम या एक सेम हो जाएगा या ग्रेटर या लेस देन क्या हो जाएगा। तो ये ऑप्शन आ गया, तेरा आंसर क्या हो गया कि वन मोल NaCl का जो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है वन, वन मोल ग्लूकोज से ज्यादा होता है। सिर्फ एक पॉइंट पे वेरी कर गया आयोनाइजेशन कांस्टेंट। तो ये आयोनाइजेशन, आयोनाइजेशन हो सकता है, टूट सकता है, आयंस में दो आयन बनाएगा, बट ये ब्रेकडाउन नहीं होगा, एक ही आयंस के फॉर्म में रहता है, ठीक है। तो NaCl का ऑस्मोटिक प्रेशर ज्यादा हो जाएगा तुम्हारा इसमें, सेम कॉन्सेंट्रेशन सेम सिचुएशंस पे होते हुए भी, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं इसी तरह का एक मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन है, what will be the flow direction of water. Flow direction, तो फ्लो का जो डायरेक्शन है ये कंक्लूजन है, लो कॉन्सेंट्रेशन से हाई कॉन्सेंट्रेशन कह दो, वाटर का मूवमेंट ध्यान रखना, वाटर का, या लो ओपी से हाई ओपी की तरफ मूव करता है वाटर, ठीक है, क्लियर है। अब यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन, ये जो कॉन्सेंट्रेशन है ये सोल्यूट का कॉन्सेंट्रेशन बता रहे हैं, लेकिन मूवमेंट हमें आयंस का बता रहा है तुम्हारे इसमें, ठीक है, या लो ओपी से हाई ओपी की तरफ। तो देख यहाँ पे इससे पहले हम लोग ने देखा था कि पाँच परसेंट NaCl लेते हैं और इधर दस परसेंट NaCl लेते हैं, तो पाँच परसेंट मतलब लो एपी और टेन परसेंट का मतलब हाई ओपी। ओपी मतलब ओपी क्यों यहाँ पे बोले हैं कि यहाँ पे जो मोलर कंसंट्रेशन है वो पाँच और यहाँ दस है, तो ऑब्वियसली इसका ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो इससे अगर नहीं हम कर सकते तो इससे देख सकते हैं तुम्हारा मूवमेंट, ठीक है। तो ओपी के बेसिस पे अगर हम चलते हैं तो तेरा लो ओपी एरिया से हाई ओपी की तरफ मूव करता है, और दूसरा कॉन्सेंट्रेशन के हिसाब से अगर चलते हैं तो लो कॉन्सेंट्रेशन से हाई कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव करेगा। तो यहाँ पे पाँच परसेंट है, यहाँ पे दस परसेंट है, तो इसके बेसिस पे ये मूव कर गया तुम्हारा, ठीक है। तो मूवमेंट ऑफ वाटर किधर हो जाएगा, इसको ए चेम्बर और बी चेम्बर करते हैं तो ए से बी के तरफ मूव कर जाएगा वाटर, ठीक है। दूसरा इसका भी एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे वन मोल ग्लूकोज और यहाँ पे वन मोल NaCl। तो अभी जस्ट देखा था ना कि इसका 24 एटमॉस्फेयर, इसका 48 एटमॉस्फेयर, तो जो वाटर का मूवमेंट किधर से किधर होता है, तो इस पॉइंट को अब तुम्हें याद रखना पड़ेगा, लो ओपी से हाई ओपी। तो लो ओपी किधर है 24, यहाँ पे ऑस्मोटिक प्रेशर कितना 24 है और इधर 48 एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, तो लो ऑस्मोटिक प्रेशर से ऑस्मोटिक प्रेशर से हाई ऑस्मोटिक प्रेशर की तरफ वाटर मूव करेगा, तुम्हारा वाटर का डायरेक्शन ये बता रहे हैं, ठीक है। सॉल्यूट नहीं मूव करेगा क्योंकि यहाँ पे सेमी परमेबल मेम्ब्रेन लगा रखा है, तो सॉल्यूट इसको क्रॉस नहीं कर पाता है, तो वाटर ही मूव कर पाएगा तुम्हारा इसमें, ठीक है। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक?
नहीं? अब ये आता है नेक्स्ट पॉइंट है, नोट डाल के लिखा मैंने, द ओपी जो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है रिप्रेजेंट्स करता है water retention capacity of the cells. In cells अगर ओपी ज्यादा है तो मतलब ये they can retain more water, और वो ओपी कम है तो ये क्या करेगा, वाटर कम रिटेन करता है, ठीक है। जैसे देख हेलोफाइट्स, तो हेलोफाइट्स में क्या होता है, यहाँ पे मोर सॉल्ट है, तो जितना ज़्यादा सॉल्ट उतना ज़्यादा ओपी बढ़ेगा, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था कॉन्सेंट्रेशंस का। तो हेलोफाइट्स प्लांट्स में ओपी बहुत ज़्यादा होता है और हाइड्रोफाइट्स में ओपी बहुत कम होता है। तो ये एक, अ, मतलब रिटेंशन कैपेसिटी दिखा रहा वाटर का। तो सबसे ज़्यादा वाटर रिटेन करने का कैपेसिटी भलो रिटेन नहीं किया हुआ है लेकिन कर सकता है, ये इसकी बात कर रहे हैं। तो हेलोफाइट्स, फिर जीरोफाइट्स, फिर मेसोफाइट और हाइड्रोफाइट। हाइड्रोफाइट में तो ऑलरेडी बहुत सारा पानी भरा होगा ना, तो उसका वाटर रिटेंशन कैपेसिटी तो ऐसे भी कम हो जाएगा, है ना। तो हेलोफाइट्स, जीरोफाइट, मेसोफाइट और ये हाइड्रोफाइट्स, ठीक है। तो वाटर रिटेंशन कैपेसिटी इस सीक्वेंसेस में है, मतलब ये डिक्रीजिंग ऑर्डर हो गया है ना, ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में आ जाएगा। क्लियर है? चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग, इंपॉर्टेंट चीज है ये भी, थोड़ा सा यहाँ पे समझना है हम लोगों को, ये भी काफी अच्छा है। Behaviour of plant cells in hypotonic, फिर हाइपरटोनिक, फिर उसके बाद आइसोटोनिक, तीनों में हम लोग इसको डिस्कस करेंगे कि क्या होता है किसी सेल्स का बिहेवियर, ठीक है। तो देख अभी हम लोगों ने अभी सीखा है ओपी, ऑस्मोटिक प्रेशर्स, और ऑस्मोटिक प्रेशर्स जो है वो कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाने से बढ़ घट सकता है तुम्हारा, ठीक है। और चूंकि यहाँ पे बीच में मेम्ब्रेन है तो सॉल्यूट कहीं मूव नहीं करने वाला, कौन मूव करेगा, सॉल्वेंट मूव करेगा। और यहाँ पे सॉल्वेंट वाटर है, यहाँ पे क्या है, सॉल्वेंट वाटर है, तो इस चीज को ध्यान में रखना है। तो हाइपोटोनिक, तो हाइपोटोनिक का मतलब क्या हो गया कि ये जो solution है, ये जो टब है, इसमें सेल रखा और ये सेल्स जो रखा है उसमें आयंस क्या है, कम है, वाटर ज्यादा है, क्योंकि इस solution कैसा है, हाइपोटोनिक है, तो अंदर हाइपर हो जाएगा, हाइपर मतलब ज्यादा सॉल्यूट इसमें होगा, तो अंदर आयंस ज्यादा वाटर कम। तो अब इसी के बेसिस पे देख सकते हो वाटर क्या होगा, हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन वाटर के रिस्पेक्ट में, और आयन के रिस्पेक्ट में अगर बोलेंगे तो लो आयन से हाई आयन की तरफ मूव करता है तुम्हारा, और अल्टीमेटली इसमें पानी अंदर जाना स्टार्ट हो जाएगा सेल्स के अंदर, ठीक है। और सेल्स के अंदर जब पानी जाएगा तो इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम लोग, इसको, इसको बोलते हैं इंडो osmosis, एंडो osmosis होने लगता है। यहाँ पे मैंने एक एक स्टेप करके लिखा हुआ है। देख एंडो osmosis होगा, ठीक है ना, इनवर्ड मूवमेंट ऑफ वाटर, इससे प्रोटोप्लाज्म क्या होता है, स्वेल हो जाएगा और सेल हो जाएगा टर्जिड टाइट। तो यहाँ पे एक लगाता है टर्गर प्रेशर। टर्गर प्रेशर क्या होगा, pressure exert by exert on the wall by the protoplasm known as turgor pressure. तो जो प्रोटोप्लाज्म है सेल्स का वो स्वेल करने लगेगा और वो क्या करता है, सेल वॉल के ऊपर प्रेशर डालना स्टार्ट करेगा। सेल वॉल के ऊपर प्रेशर ऐसे डालना स्टार्ट करता है। और हमें पता है कि सेल्स वॉल्स क्या होता है, रिजिड होता है। क्या होता है, रिजिड होता है, थोड़ा सा इलास्टिक होता है, बट ये होता है रिजिड कि ड्यू टू द पैक्टिन के वजह से थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी रहता है, हल्का सा एकदम बहुत माइन्यूट सा। तो उसमें जितना एडजस्ट करना होगा एडजस्ट करेगा, फिर उसके बाद वो टाइट हो जाएगा, अब उसके बाद वो एडजस्ट नहीं होगा। तो due to the turgor pressures क्या होगा, सेल वॉल एक्सपेंड होगा इन साइज जितना हो सकता है। उसके बाद फिर अब वो उल्टा प्रेशर डालने लगेगा किसके ऊपर, प्रोटोप्लाज्म के ऊपर। तो pressure exert by the wall on the protoplasm known as wall pressure. तो यहाँ पे टर्गर प्रेशर और वॉल प्रेशर दोनों बराबर लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में हो जाता है, ठीक है। मतलब अब सेल्स जितना भी टर्जिड होना था हो चुका है, टर्गर प्रेशर मैक्सिमम हो चुका है, इससे ज्यादा अब ये नहीं। तो फुल्ली टर्जिड सेल्स क्या होता है इस केस में, अब टीपी जो टर्गर प्रेशर है वो ओपी ऑस्मोटिक प्रेशर के बराबर होता है, मतलब अब ये पानी नहीं रिटेन करेगा, तो इतना मैक्सिमम हो गया। तो ये कंडीशन ध्यान रखना कि जब टर्गर प्रेशर मैक्सिमम हो गया होता है किसी सेल्स का, समझ लो उस टाइम पे वो उसका टर्गर प्रेशर और ऑस्मोटिक प्रेशर दोनों बराबर है। अब जो इनफ्लो है वाटर का, इनवर्ड मूवमेंट जो था वाटर का, वो बंद हो जाएगा। अब हम सेल्स को उठा के डाल देते हैं कहाँ पे, हाइपरटोनिक सॉल्यूशंस में। कहाँ पे, हाइपर। तो मान लीजिए जैसे ये टब था, ठीक है, ये टब है और इसमें हम लोगों ने एक ऐसा solution ले रखा है, इसमें solution ले रखा है हाइपरटोनिक। तो और ये ले लिया हम लोगों ने सेल, देखो ये सेल है, ठीक है, ये सेल और ये सेल का है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, रेड कलर से बना दे रहे हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन्स, ठीक है, ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन्स, ठीक है। बाहर हाइपरटोनिक है मतलब बाहर क्या है, आयंस क्या है ज्यादा, वाटर कम है। लेकिन अब अंदर रिस्पेक्ट में अगर देखेंगे तो अंदर क्या है, आयंस क्या है, कम है, वाटर ज्यादा है। तो अब इसमें क्या होगा, एक्सोस्मोसिस होगा, वाटर क्या होगा, यहाँ से एच टू ओ जो है वो निकलना स्टार्ट होता है। तो इससे क्या होता है, एक्सोऑस्मोसिस स्टार्ट होता है। क्या होगा, एक्सोऑस्मोसिस। देखो तो इसमें जो एक्सोऑस्मोसिस होगा तो सेल्स क्या होगा, अपने जो वाल पे प्रेशर डाला था वो कम होके बाहर सिकुड़ने लगेगा अंदर।
तो इस प्रोसेस को कहते हैं Plasmolysis कहते हैं। NCERT में अलग से हेडिंग डाला हुआ है Plasmolysis. तो Plasmolysis स्टार्ट हो जाता है। क्या होगा? Plasmolysis. Plasmolysis तीन तरह का होता है, एक होता है लिमिटिंग, दूसरा है इंसिपिएंट्स और चौथा है एविडेंट। लिमिटिंग, इंसिपिएंट और एविडेंट, तीन तरह का Plasmolysis होता है तुम्हारा इसमें, ठीक है। आई बात समझ में? अब इसमें देख, तो लिमिटिंग पहला स्टार्टिंग होता है लिमिटिंग से, तो यहाँ पे क्या होने लगेगा, एक्सो osmosis, पानी बाहर निकलने लगा। अब इस एक्सो osmosis के वजह से ध्यान देना है, इस osmosis के वजह से जो टर्गर प्रेशर है वो डिक्रीज होने लगता है। टर्गर प्रेशर अभी भी क्या है, लेकिन पॉजिटिव ही है, जीरो नहीं हुआ, पॉजिटिव होता है। तो इस जब तक पॉजिटिव रहेगा तो इसको लिमिटिंग कहते हैं। तो इस केसेस में क्या होता है कि जो तुम्हारा टर्गर प्रेशर था और उधर से वाल प्रेशर था वो दोनों खत्म हो चुका है, मतलब अब टर्गर प्रेशर यहाँ पे नहीं है, डिक्रीज होने लगा है। तो प्रेशर डाल नहीं रहा, लेकिन अभी भी थोड़ा बहुत सेल्स जो है वो मतलब उसका जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन्स है वो फूला हुआ स्वेलन कंडीशंस में ही है, ठीक है। आई बात समझ में? अब सेल वॉल जितना कंप्रेस्ड हो सकता था, छोटा हो सकता था, उतना छोटा हो चुका है कंप्रेस्ड। अगर मान ले फिर भी अभी भी क्या चल रहा है, इसमें एक्सोस्मोसिस चला, वाटर लॉस हो रहा है, तो अब एक सिचुएशन आएगा जिसमें टर्गर प्रेशर अब जीरो हो जाएगा। तो जैसे जीरो होता है तो ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ना, सेल वॉल को छोड़ देता है, उससे दूर होना स्टार्ट हो जाएगा। सेल वॉल को छोड़ देगा, उससे दूर हो जाएगा। तो plasma membrane detached from the cell wall. अभी भी क्या हो रहा है, सेल अभी भी वाटर लॉस हो रहा है, क्योंकि अभी भी हमने इसको कहाँ डाल के रखा है, हाइपरटोनिक solution में डाल के रखा है। तो अब क्या होता है कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन था और जो सेल वॉल था, उन दोनों के बीच में पानी भरना स्टार्ट हो जाता है। तो इस केसेस में टर्गर प्रेशर नेगेटिव पहुँच जाता है और जो प्रोटोप्लाज्म है वो श्रिंक करना स्टार्ट हो जाता है। देख रहे हो, जैसे सेल्स को छोड़ के एकदम छोटा हो गया है, श्रिंक कर जाने लगता है तुम्हारा। आउटर स्पेस जो होता है, इसको बोले आउटर स्पेस, इसको बोले आउटर स्पेस। तो आउटर स्पेस का मतलब space between the plasma membrane and cell wall, ये सेल वॉल है, ठीक है, और ये जो था रेड वाला वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन था, ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो यहाँ पे solution जो था वो फिल होने लगता है। किस तरह का solution? हाइपरटोनिक solution फिल होने लगता है, ठीक है। और इससे क्या होगा, सेल वॉल फिल होने लगता है, क्योंकि जो सेल वॉल होता है वो क्या होता है, परमिएबल होता है, तो इसमें फिल हो जाएगा, यहाँ पे पूरा लिक्विड भर गया। इसको बोलते हैं इविडेंट, ई है इविडेंट, इविडेंट Plasmolysis. तो इंसिपिटेंस में क्या होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन सेल वॉल से डिटैच हो चुका है, और एविडेंट में क्या होता है, जो प्रोटोप्लाज्म वो पूरा श्रिंक कर चुका है, ठीक है, श्रिंक कर चुका है तुम्हारा। था दैट्स Plasmolysis के तीन स्टेजेस अलग अलग यहाँ पे, ठीक है।
अब हम सेल को उठा के डाल देते हैं आइसोटोनिक सॉल्यूशंस में। तो आइसोटोनिक का मतलब होता है कि सेल्स का जितना कॉन्सेंट्रेशन है ना, बाहर जो जिस solution में डाला गया उसका भी कॉन्सेंट्रेशन दोनों का सेम है। तो इसमें जो नेट मूवमेंट होता है वाटर का वो तो रहेगा जीरो, टर्गर प्रेशर हमेशा जीरो बना रहेगा और सेल्स ये फ्लैसिड कंडीशंस में रहता है, पिलपिला हो जाता है। सेल्स क्या हो जाएगा, पिलपिला, फ्लैसिड। और अगर मान लो इसको हम लोगों ने हाइपोटोनिक में डाला तो वो टर्जिड स्टेट में रहता है। तो यहाँ पे ध्यान रखना कि behaviour of plant cell with respect to turgor pressure देखते हैं। तो अगर टर्गर प्रेशर पॉजिटिव है तो सेल्स क्या है, टर्जिड होता है, इसमें इंडोस्मोसिस होना रहा था। फिर उसके बाद जब आइसो हाइपोटोनिक में, जब इसको आइसोटोनिक solution में डाला, आइसोटोनिक सॉल्यूशंस में, तो अब यहाँ पे क्या होगा, टीपी तो जीरो हो गया, मतलब सेल क्या हो गया, फ्लैसिड हो गया, नेट मूवमेंट अभी जीरो है। अगर इसको हम कहाँ डालेंगे, हाइपरटोनिक में, तो टर्गर प्रेशर नेगेटिव हो जाता है क्योंकि उसमें से वाटर बहुत ज्यादा लॉस होता है और लॉस को बोलते हैं Plasmolysis. क्या बोलते हैं, Plasmolysis, क्योंकि यहाँ पे एक्सो osmosis हो रहा होता है तुम्हारा। तो इस केसेस में सेल्स प्लाज्मोलाइज्ड। तो तुमसे पूछा जाएगा कि व्हेन सेल बिकम टर्जिड, तो तुम बोलोगे when we place a cell into the hypotonic solution. और कब फ्लैसिड होगा, when we place the cells into the isotonic solution. When cells become plasmolytes, तो क्या बोलना है, जब हम सेल्स को हाइपरटोनिक सॉल्यूशंस में प्लेस करेंगे तब, हाइपरटोनिक सॉल्यूशंस में, ठीक है। तो इस पे बेस बहुत सारा क्वेश्चंस आता है कि what will be happen if we place the RBC, RBC in pure water, क्या होगा बोलो, प्योर वाटर में डाल देंगे तो क्या होगा आरबीसी का, बोलो जी। देख ब्लड में डाला था तो ब्लड और जो आरबीसी है वो दोनों क्या है, आइसोटोनिक solution है, इसलिए आरबीसी को कुछ नहीं हो रहा था। बट अब तुमने कहाँ डाला, प्योर वाटर, प्योर वाटर मतलब हाइपरटोनिक solution, तो इंडोऑस्मोसिस होगा और वहां तो बाउंड्री है नहीं सेल वॉल कि उसको बचा के रखेगा, जैसे यहाँ पे सेल वॉल था तो उसको बचा के रखा था, तो यहाँ पे आरबीसी नहीं होने की वजह से आरबीसी ही क्या हो जाएगा, रप्चर हो, रप्चर हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, रप्चर हो जाएगा, ठीक है।
स्वेल हो जाएगा। स्वेल।
उसी तरह से हाँ पहले स्वेल करेगा फिर फटेगा, सडनली थोड़ी हो जाएगा, मतलब एक स्टेजेस आएगा जिसमें फट जाएगा। अच्छा उसी तरह से मान लो किशमिश, किशमिश तो जानता है सब लोग, अगर किशमिश को हम अगर पहले प्योर वाटर में डालते हैं तो क्या होगा, फूल जाएगा वापस से। और अगर मान लो अगर किसी अंगूर को, ग्रेप्स को अगर हम क्या डाल दें किसी मतलब शुगर solution में, एकदम गाढ़ा solution बना के उसमें डाल दें तो वो श्रिंक करने लगेगा उसमें, मतलब वहां पे जो किशमिश का जो मेम्ब्रेन है वो एक तरह से सेमी परमेबल मेम्ब्रेन की तरह बिहेव करने लगता है तुम्हारा इसमें, ठीक है। तो इस तरह बहुत सारे क्वेश्चन डिजाइन होते हैं। तो जब भी क्वेश्चन डिजाइन हो तो सबसे पहले तुम सोचना कि वो हाइपरटोनिक solution डाला है, किसमें, हाइपरटोनिक में डाला है कि हाइपोटोनिक में डाला है या आइसोटोनिक solution में डाला गया है, ठीक है। तो ये पहले सोच लेना तुम लोग, ठीक है, उसके बाद डिसाइड करना कि क्या होने वाला है सेल्स का। तो ये था बिहेवियर था तुम्हारा।